कि नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए में आप सभी का हाथ दिख्वागत हैं नावरात्र की ये तोटके बदल देंगे आपकी किस्मत जी हाँ दोस्तों नावरात्र में किये तोटकों का लाफ चल्द ही मिलता है और अवश्य मिलता है और यदि आप नावरात्र में तोटका करते हैं तो इसका अवश्य जरूर मिलता है तो आज का जो टॉपिक में आपके के लिए लेकर आया हूं अचानक धनलाब के लिए टोटका जी हां दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को अंतितब देखते रहें और आपको मैं बता दू अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल देशी में इसके अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे टिप्स और ऐसे उपाई लेकर आते रहते हैं जो आपकी जिवन को सरल और सुक्मे पनाने में बहुत ही कारगर साबित होते हैं तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल देशी न और मुख करके पीले आसन पर बैठ जाएं अपने सामने तेल के नौ दीपक चला लें यह दीपक साधना काल तक जलते रहने चाहिए इन नौ दीपकों के सामने लाल चावल की एक धेरी रखकर उस पर श्रीयंत्र रखें इस श्रीयंत्र का कुम कुम फूल धूप तथा दीप से पूजन करे इस पूरी क्रिया के बाद एक प्लेट में स्वास्थिक बना कर उसका पूजन करे इस पर श्रीयंत्र को अपने घर में पूजा इस्थल में इस्थापित कर दें जो आपका श्री रंग रखा हुआ था चावल के उपर उसे पूजा इस्थल पर इस्थापित कर दें तथा शेश सामिग्री को नदी में प्रवाहित कर दें इस प्रयोग से आपको जल्दी ही लाभ मिलेगा और आपके घर में अचानक धनलाब होने लगेगा और दोस्तों आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई है जनकारी आपको अच्छी लगी होगी और अगर आप भी धनलाब शिग्र ही चाहते हैं तो इस तोटके को अपनाए और धनलाब पाए और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या जवाब या सवाल या सुझाओ इस वीडियो से रिलेटट आ रहा हो तो हमें कमेट बाक्स में लिखकर तुरंत पूछें हम इसका जवाब देंगे और दोस्तों मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे तुर्ण सब्सक्राइब करें तो नीचे दिख रहे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और हमारा यूट्यूब चैनल घरेलू उपाए तुर्ण सब्सक्राइब कर ले और हाँ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी न भूले नमस्कार दोस्तों